हेलो यार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों, पिछले वीडियो में हमने किया था सेक्शन ए को कंप्लीट, आज करेंगे सेक्शन बी को कंप्लीट, यानी 21 से लेकर के 26 तक के आपके क्वेश्चन आंसर्स को। तो चलिए बच्चों, बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं अपने क्वेश्चन आंसर्स को। तो क्वेश्चन नंबर 21 देख लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर 21 है, if an experiment in an experiment if you need a freshly prepare 10% solution of sodium hydroxide, how will you prepare this solution by using 90 ml of water if you have a crystal of sodium hydroxide with it? तो 10% सॉल्यूशन बनाना है बच्चों आपको, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसके 10% के लगभग हिसाब से आपको सामान लेना है। तो वो होगा आपका लगभग लगभग 10 ग्राम NaOH, sodium hydroxide NaOH। Weight machine से तोलिए, 90 ml में आपको जो डाल देना है, घोल देना है और आपका सॉल्यूशन तैयार बच्चों। फिर है question number 22, write name of any two each unicellular और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के नाम लिखने हैं आपको। यूनिसेलुलर के अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, आपके ये सारे नाम हैं। मल्टी सेलुलर की अगर बात करें, कैट, डॉग, काऊ, ठीक है, कोई से भी आप दो नाम लिख सकते हैं। Question number 22, blood is very important connective tissue, why? तो सबसे पहले एक चीज़ समझ लीजिए बच्चों कि ब्लड क्या है, पूरे हमारे शरीर में घूमता है और मेन काम क्या करता है, जरा उसे देख लेते हैं। ऑक्सीजन को ले जाना और कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर के आना। इसके साथ एडिशनल क्या चीज़ लेकर के जाता है, जो हमारी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है उसे पूरा करने के लिए न्यू जो बेसिक चीज़ें हैं उन्हें लेके जाता है। और एक्सक्रीटरी रिक्वायरमेंट यानी जो वेस्ट प्रोडक्ट है उसको भी लेकर के आता है। तो बेसिकली करता क्या है, इंपॉर्टेंट क्यों है, हमारे शरीर में ऑक्सीजन की सप्लाई करता है, न्यूट्रिएंट्स की जो ज़रूरत है उसे पूरा करता है, वेस्ट मटेरियल जो जनरेट होता है उसे बाहर निकालता है। तो इस वजह से ब्लड कनेक्टिव टिश्यू का एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। फिर है question number 24। Question number 24 है, boy a boy throws a ball weight 400 gram in a vertical upward with initial velocity of 10 metre per second, find the initial momentum. पहली चीज फाइंड इनिशियल मोमेंटम है करना है, find its momentum at the height point of its flight.
तो हुआ क्या बच्चों यहाँ पे, ज़रा इस एरिया में समझ लेते हैं थोड़ा सा, कि एक बॉल को क्या किया, 400 ग्राम की एक बॉल को 10 मीटर प्रति सेकंड के हिसाब से ऊपर फेंका, ठीक है। अब इसका मोमेंटम हमें कैलकुलेट करना है, तो करना क्या है, पहले तो इसे किलोग्राम में कन्वर्ट करना है। तो इसे जब किलोग्राम में कन्वर्ट करोगे बच्चों आप, तो ये आ जाएगा लगभग पॉइंट फोर के जी, ठीक है। और फॉर्मूला होता है आपका P V, sorry M, P is equal to M U. तो ये पहला हो गया P is equal to M U, ये हो गया पॉइंट फोर इंटू टेन, ये हो गया four K G metre per second square, पर, पर मीटर पर सेकेंड, ठीक है। ये हो गया इनिशियल में क्योंकि नीचे है, है ना। अब पी टू क्या हो गया, एम यू। अब यहाँ पे क्या हो गया, zero point four into zero, ऊपर जाकर के क्या हो गया, ऊपर से और ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है। तो स्पीड हो गई ख़त्म। तो ये आ गई आपकी क्या, हाइट ऊपर रीच होने के बाद फाइनल ये आ गया जीरो के जी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। फिर है question number twenty five. Question number twenty five क्या कहता है, draw diagram to represent two sound waves that have same amplitude but different frequency. Same amplitude और डिफरेंट फ्रीक्वेंसी। चलो सिंपल वे में दर्शाते हैं। ये आपकी साउंड वेव, ये इसका बीच का खाना, ठीक है। अब इसे अगर ऐसे ड्रॉ कर दिया जाए तो ये वाली आपकी जो है वो सेम होनी चाहिए। तो ये होगी पहले वाली। अगर दूसरी को मैं यहाँ बनाना चाहूँ तो इसमें ये थोड़ा पास कर दो, थोड़ा सा, यानी ये वाली चीज़ तो मैंने सेम रख ली लगभग, ठीक है। तो एम्पलीट्यूड क्या हो गया, सेम हो गया, फ्री जो है थोड़ा सा फ्रीक्वेंसी का अंतर हो गया, यानी ये जो फ्रीक्वेंसी ऊपर वाली साइड से फ्रीक्वेंसी जो है उसका अंतर हो गया, तो एम्पलीट्यूड कैसा हो गया, सेम हो गया। तो ये दो डायग्राम है आपके इस चीज़ के। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। चलो इस सेक्शन का आखिरी question, question number 26, list four water resources available that are used for irrigation purpose. तो इरिगेशन पर्पस के लिए इंडिया में बहुत सारे वाटर रिसोर्सेज यूज होते हैं, जैसे कि आपका ट्यूबवेल हो गया, टैंक्स हो गया, पॉन्ड्स हो गया, डैम्स हो गया, रिवर हो गया जिसे आप नदी कह देते हैं, पोखर कह देते हैं, तालाब कह देते हैं, ट्यूबवेल कह देते हैं। कोई से भी चार नाम आप जो उनसे अच्छे लगते हैं वो आप लिख सकते हैं बच्चों, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे ये वाला पार्ट होता है वीडियो कंप्लीट और आपका इस सेक्शन भी। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.